हमस्कार साथियों स्वागत आपका मेरे योटूब चैनल में एक और मैदपून वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ साथियों इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे NPS अकाउंट में हम अपने नौमिनी को कैसे चेंज कर सकते हैं या फिर हम एक और नौमिनी एड करना चाहें तो उसको कैसे एड कर सकते हैं या फिर पहले से जो नौमिनी एड है उसको हटाना चाहें या कुछ एडिट करना चाहें तो यह सारे कारे हम किस परकार से कर सकते हैं आए ये वीडियो में देखते हैं सबसे पहले हमें ब्राउजर में जाकर सर्च करना होगा CRA NSDL या फिर आप कर सकते हैं NSDL Login यहां पर क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ वेबसाइट खुलती है मैं आपको यह वाली वेबसाइट खुलनी है मैं इंडिगेट कर देता हूं आप देख सकते हैं इसका logo है CRA NSDL.com तो इसको हम open करते हैं open करने के बाद में हम देख सकते हैं कि हमारे सामने एक login का पेज खुल जाता है अब हमें क्या करना है यह जो सब्सक्राइब्स सब्सक्राइबर्स लिखा हुआ है कि इसके नीचे user ID और password और capture भरना है और submit करना है यदि आप अपना password भूल गए हैं तो आप प्रीशेट password की मदद से इसको आसानी से password को reset कर सकते हैं को समझे आती है साथियों तो हम आपकी मदद करेंगे तो user ID जो होती है वो हमारे पैन नंबर होते हैं वो हमारी user ID होती है तो हम user ID प्राण नंबर भर देंगे इसके बाद password और उसके बाद capture की calculation करके हमें भर देनी है यह सब कारी करने के बाद में हमें submit पर किलिक करना है कि सब्मिट पर किलिक करते ही आप देखेंगे कि आप अब website में login हो चुके हैं अब यहां पर हमारे सामने काफी option आ जाते हैं ओनलाइन transaction देखना है आपको आपके खाते में कितना पैसा है यह सारी चीज़े आप investment summary में देख सकते हैं इसके ओपर वीडियो बनाया जा चुका है डेटेल से आप जाकर एक बार चैनल के वीडियो में देख लें अभी इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि किस परकार nominee के नाम में change किया जाए या फिर एक नया nominee जोड़ा जाए तो इसके लिए आपको एक option दिखाए दे रहा होगा demographic changes यहाँ पर click करना है click करने के बाद में नीचे एक window open होती है इसमें आप देख सकते हैं सबसे last में है update personal details तो आपको यहाँ पर click करना है क्लिक करने के बाद में एक नया page open होगा और कुछ इस परकार का interface हमको दिखाए देगा यहाँ से हम साथ यह बहुत सारी कारी कर सकते हैं जैसे photo और signature upload कर सकते हैं और annual transaction statement और यदि हम यह email के द्वारा चाते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं और add update permanent account number पे नमबर form 60 को भी यहाँ से update कर सकते हैं इसके बाद एक option आता है add update nominie details और last option आता है e-sign download अभी हमे nominie को update करना है इसलिए हम यह जो add update nominie details है यहाँ पर click करेंगे और साथ ही हो यह जो बाकी के option है इनके उपर भी जल्द ही video बना दी जाएगी details से तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए आईए देखते हैं हमने add क्लिक किया उसके बाद में एक message आता है इसको में पढ़ लेना है please confirm if you want to proceed further to update या add nominie यह confirmation है कि आप nominie को add करना चाते हैं या फिर कुछ update करना चाते हैं तो हम update पर click कर देते हैं कि इसके बाद में एक नया page खुलता है आप देख सकते हैं कि यहां पर आप कर देख सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं add का option है यदि इसको change करना चाते हैं तो यहां पर reset का option दे रखा है साथ ही back का है आप back भी जा सकते हैं अभी इस case में हम reset करना चाते हैं तो reset पर click करेंगे क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं कि आप की सामने बहुत सारी फिल्डा जाती है जैसे हम सुरुवात से देखते हैं तो यहां पर आपको nomini का first name देना होता है तो यहां पर आप nomini का first name डाल देंगे इसके बाद में साथ ही हो middle name आपको यहां पर भर देना है last name या surname जो भी होगा वो आपको यहां पर भर देना है फिर दो option पूछे जाते हैं major या minor तो आप में इस में से select कर लेना है major ही select कर लेंगे ज्यादा ठीक रहेगा फिर इसके बाद nomini की date of birth यह option आता है और हमें calendar के म nomini की date of birth यहां से choose करनी होती है dob के बाद में relationship nomini के साथ आपका क्या relationship है वह आप इसमें लिख देंगे इसके बाद हम देखते है percentage share यदि आपने दो nomini बना रखे हैं तो आप उसमें से share कर सकते हैं आप चाहें तो 50-50 या फिर जो भी आप चाहें आप share पर दान कर सकते हैं यदि एक है तो यहां पर 100% ही करें इसके बाद guardians first name in case of minor यदि आपका nomini a whisk है उस case में उसके guardians का detail देनी होगी तो वो DOB के हिसाब से यहां पर option हो जाते हैं इसके बाद में address आता है आप यहां पर अपना पूरा address in code city इस्टेट यह सारी चीजें फिल कर देंगे पूरा address फिल करने के बाद में हम नीचे जाते हैं तो हमें मिलता है एक शेव का option यदि इपर की सारी डिटेल सही हैं तो हमें शेव कर देना है अन्य था हम reset के द्वारा रिशेट भी कर सकते हैं तो मैंने अभी आपके सामने सारी चीजे लाइव करके दिखाईएं साथियों तो अब हम इसको शेव कर देते हैं शेव करने के बाद में आप देखेंगे कि सारी चीजें जो हमने भरी थी वो हमारी skin पर आ चुकी है और नीचे दो option आते हैं एक तो करना चाते हैं तब modify पर क्लिक करना है अन्य था हम submit के उपर क्लिक कर देते हैं कि submit पर क्लिक करने के बाद में एक OTP आपके mobile नंबर पर जाएगा उस OTP को यहां पर भर देना है साथियों चोंकि OTP आ चुका है तो अभी उसको भर देते हैं यदि OTP नहीं आता है तो यहां पर एक option दे रखा है region rate OTP इस पर क्लिक करेंगे तो दुबारा OTP बेज दिया जाएगा फिर आपको फिल कर देना है अब यह OTP आ चुका है OTP हमने भर दिया है अब हम submit OTP पर क्लिक करते हैं यहां पर क्लिक करने के बाद में साथियों एक नया page open होता है और आप देख सकते हैं कि जो भी हमने कारे किया था वो अपडेट हो चुका है इस परकार हम अपने नौमेनी की डіटेल्स को इडेट कर सकते थे बदल सकते हैं या फिर पर को Alright नया नौमेनी एड़ करना चाहें तो उसको नहीं यह वीडियो मैंने आपके सामने बिना किसी बलर के पूरा लाइव बनाया है तो इसलिए साथ ही हो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर लें क्योंकि आपके सपोर्ट की बहुत आओ सिकता ह है यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है